हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Vasudha Ki Rasoi में। आज हम आपके साथ शेयर करेंगे मूंग दाल के टोस्ट जो leftover daal से हमने बनाए हैं। बहुत ही टेस्टी और हेल्दी ये बनते हैं। तो आई होप कि आपको ये रेसिपी जरूर पसंद आएगी। तो चलिए देखते हैं इसको कैसे बनाना है। यहाँ पर ये मैंने मूंग की बची हुई दाल ली है जो मैंने रात को बनाई थी। अब हम इसमें एक कटा हुआ प्याज और कुछ हरी मिर्चें डाल देंगे। आपके पास कोई भी दाल हो उससे बना सकते हैं ये। और यहाँ पर ये मैंने एक आलू को पानी में ग्रेट करके डाल दिया था, ये डाल देंगे हम स्क्वीज करके। पानी हमें बिल्कुल भी ऐड नहीं करना और बिल्कुल अच्छे से स्क्वीज कर लेना है आलूओं को। आप चाहें तो इसमें फूल गोभी को भी ग्रेट करके डाल सकते हैं अगर डालना चाहें तो, लेकिन हम इसमें ज़्यादा चीज़ें कुछ ऐड नहीं करेंगे, सिर्फ आलू और प्याज को ही करेंगे। आलू से जो है हमारी दाल में बाइंडिंग भी आ जाएगी और टेस्ट भी अच्छा आएगा। और यहाँ पर ये मैंने हरा धनिया लिया है बारीक कटा हुआ, ये डाल देंगे और इनको एक बार मिक्स करेंगे। आपने ये रेसिपी कभी ट्राई नहीं की होगी। और ये एक बड़ा चम्मच मैंने सूजी का लिया है, ये डाल देंगे। कुछ अनारदाना लिया है, ये डाल देंगे हम इसमें। ये ऑप्शनल है, अगर आप डालना चाहें तो डाल सकते हैं, अदरवाइज आप इसको स्किप कर दें। नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग, क्योंकि हमने दाल में भी नमक डाला हुआ है तो थोड़ा सावधानी से नमक को डालें। आधा छोटा चम्मच धनिया पाउडर डाल देंगे और इनको मिक्स करेंगे एक बार, क्योंकि यहाँ पर ये मैंने ब्रेड के स्लाइस लिए हैं। ब्रेड आप ब्राउन ब्रेड या वाइट ब्रेड भी ले सकते हैं आप इसमें। और इसके ऊपर हम एक जो हमने बैटर तैयार किया है उसकी एक पतली सी लेयर लगाएँगे इस तरह से, क्योंकि जो मूंग दाल होती है धुली धुली हुई वो रखे रखे थिक हो जाती है, तो आप इससे जो टोस्ट बनाएँगे बहुत ही अच्छे बनेंगे। ये देखिए इस तरह से हम इसके कॉर्नर वगैरह अच्छे से इस बैटर के साथ फिल कर लेंगे। और यहाँ पर ये हमने तवा रख दिया था गर्म होने के लिए। इसके ऊपर थोड़ा सा ऑयल लगाएँगे, घी या ऑयल जो भी आप यूज़ करना चाहें कर सकते हैं इसमें। और जो इस पे हमने फिलिंग लगाई थी वो हम नीचे की तरफ करेंगे और साइडों में थोड़ा सा ऑयल डाल देंगे। दूसरी तरफ भी हम इसी तरह से अपना जो बैटर है दाल का वो लगा देंगे। अगर आप चाहें तो एक तरफ भी लगा सकते हैं या दोनों तरफ लगाना चाहें तो दोनों तरफ लगा सकते हैं, जैसे आपको ठीक लगे वैसे कर सकते हैं आप इसमें। ये देखिए इस तरह से हम इसको भी इस तरफ से भी चारों तरफ फैला देंगे। बहुत ही झटपट से ही बनकर तैयार हो जाते हैं दाल के परांठे वगैरह। अगर आप खा के बोर हो गए हैं तो ये रेसिपी जरूर ट्राई कर लें एक बार और फिर मुझे बताएँ कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी।
आप इसे बनाकर बच्चों के टिफ़िन में भी दे सकते हैं। और नाश्ते के लिए तो बहुत ही बढ़िया रेसिपी है ये। इसको हम दोनों तरफ़ से क्रिस्प होने तक पका लेंगे। ये देखिए, अब मैंने इसको ढक दिया है। अब हम दो मिनट तक इसको पकाएँगे मीडियम टू लो फ्लेम पे। अब हम इसको धीरे से उठाकर पलट देंगे। ये देखिए, इधर से हमारा क्रिस्प हो चुका है ब्रेड एकदम। दूसरी तरफ़ से भी हम इसी तरह से थोड़ा सा घी लगाकर क्रिस्प करेंगे इसको। ये bread toast जो है ऊपर से क्रिस्प बनेंगे, अंदर से एकदम मॉइस्ट होंगे तो बहुत ही टेस्टी लगने वाले हैं आपको ये खाने में। ये देखिए, इस तरह से हम इसको दोनों तरफ़ से क्रिस्प करते हुए पका लेंगे। ये ध्यान रखना है हमने इसमें गैस को जो है मीडियम टू लो फ्लेम पे ही रखना है, जल्दी में हम इसको नहीं पकाएँगे। पेशेंस के साथ ही हम इसको पकाएँगे। ये देखिए, इसी तरह यहाँ पर ये मैंने एक नीचे ब्रेड रख दिया है, जिससे अगर हम अपने ब्रेड बनाकर रखेंगे तो वो सोगी नहीं होंगे, एकदम क्रिस्प रहेंगे, इससे भी ये मॉइस्चर नहीं आएगा इसमें। और इसी तरह से हम अपने बाकी ब्रेड भी तैयार कर लेंगे। ये देखिए, इसी तरह से हम इसके कॉर्नर वगैरह फिल करते हुए अच्छे से तैयार कर लेंगे इनको भी। अगर आपको हमारी रेसिपी पसंद आई तो प्लीज़ चैनल को लाइक कर लें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें अपने फैमिली और रिलेटिव्स के साथ। इसी तरह से हम अपना दूसरा ब्रेड भी बनाकर तैयार करेंगे अभी। ये देखिए, हमने अपने ब्रेड सर्व कर लिए हैं। आप चाहें तो इनको काट भी सकते हैं इस तरह से, या आप इनको as it he as it is serve कर सकते हैं। तो friends, take care, stay healthy. Thanks for watching this video.